कुछ महीने पहले श्रमिकों की न्यूनतम आय से जुड़ा एक अहम कानून बनाया गया है, जिससे यहां के श्रमिक साथियों को भी लाभ मिलना तय है। इस सत्र में हम श्रमिकों के हितों से जुड़ा एक और कानून भी लेकर के आए हैं। इस कानून के बनने से श्रमिकों का जीवन और आसान होगा, उनके हितों की रक्षा होगी। साथियों, भाजपा की सरकार ने समाज के उस वर्ग की चिंता की है जिसको हमेशा सिर्फ नारों से ही लुभाया गया है। हमारे जो असंगठित क्षेत्र के श्रमिक साथी हैं, जो सड़कों पर काम करते हैं, घरों में, दुकानों में काम करते हैं, रिक्शा ठेला चलाते हैं, ऐसे श्रमिक साथियों की चिंता पहली बार भाजपा सरकार ने की है। श्रम योगी मानधन योजना से ऐसे साथियों को 60 वर्ष के बाद पेंशन की सुविधा दी गई है। इतना ही नहीं, सरकार की जो दूसरी योजनाएं हैं उसका भी सबसे अधिक लाभ इसी वर्ग को हो रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो घर मिल रहे हैं उसका बड़ा लाभ भी इसी श्रमिक वर्ग को हुआ है। और भाइयों बहनों, मैं आज बताना चाहूंगा, 2022 जब भारत की आजादी के 75 साल होंगे, हिंदुस्तान में एक भी गरीब को झुग्गी झोपड़ी में जिंदगी गुजारनी नहीं पड़ेगी। हिंदुस्तान के गरीब से गरीब हर परिवार का अपना पक्का घर होगा। ये काम मैंने बीड़ा उठाया है और आजादी के 75 साल पर पूरा करना। उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त गैस कनेक्शन और सौभाग्य योजना के तहत मुफ्त बिजली कनेक्शन की योजना का लाभ भी ऐसे ही श्रमिकों को, आदिवासियों को, दलितों को, पिछड़ों को मिला है। भाइयों और बहनों, संवेदनशीलता हो या फिर मुश्किल फैसले लेने का साहस, ये सिर्फ भाजपा की सरकारों ने करके दिखाया है। लेकिन दिल्ली में जो कांग्रेस की सरकार रही, जिसमें जेएमएम की भी भागीदारी रही है, उसने समस्याओं को उलझाया है, हमने समस्याओं को सुलझाया है। उन्होंने देश को लूटा है, हमने देश को लौटाया है। इसलिए झारखंड की गंभीर और पुरानी समस्याओं को सुलझाने का काम भी सिर्फ और सिर्फ भाजपा ही कर सकती है। आप खुद देख रहे हैं, देश आजाद हुआ तब से हिंदुस्तान के हर कोने में जम्मू कश्मीर की चर्चा चल रही थी, आर्टिकल 370 की चर्चा चल रही थी, संविधान में उसको टेम्पररी लिखा गया था, लेकिन एक टोली टेम्पररी को परमानेंट बनाने में लगी थी। कोई उसको हाथ लगाने से डरता था, लेकिन देश की जनता ने MODI को इसके लिए दिल्ली नहीं भेजा है। देश की जनता ने MODI को कठोर फैसले लेने के लिए भेजा है, देश के लिए निर्णय करने के लिए भेजा है। और इसलिए भाइयों बहनों, मैं राजनीति के हिसाब किताब नहीं करता हूं, मैं सिर्फ देश नीति को सोचता हूं। और इसी के कारण दशकों से लटका हुआ 370, 370 गई कि नहीं गई? हम निकाल पाए कि नहीं निकाल पाए? देश ने समर्थन किया कि नहीं किया? पूरा देश हमारे साथ खड़ा रहा कि नहीं खड़ा रहा? जम्मू कश्मीर भी हमारे साथ खड़ा रहा कि नहीं खड़ा रहा? लद्दाख और कारगिल भी खड़ा रहा कि नहीं खड़ा रहा? भाइयों बहनों, अगर नेक इरादे से काम करते हैं, सिर्फ और सिर्फ देश के लिए काम करते हैं, तो देश आशीर्वाद भी देता है, झारखंड भी आशीर्वाद देता है, जमशेदपुर भी आशीर्वाद देता है।